Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA FOR COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. तो आपका भी RRB NTPC का फर्स्ट मार्च का जो एग्जाम है शिफ्ट वन का वो हो चुका है कंप्लीट, ठीक है। यहाँ पर हम फटाफट से देखते हैं कि आपके कैसे क्वेश्चंस बने हैं और यहाँ पर आपके क्या उनके आंसर्स वगैरह होंगे, उनकी डिटेलिंग वगैरह। और एज, एज ऑलवेज आपके क्वेश्चंस यहाँ पे मैं वेरीफाई करके ही लेके आता हूँ, इसलिए क्वेश्चन के जो नंबर होते हैं ना वो भी थोड़े कम होते हैं, क्योंकि जब एक दो बच्चे वेरीफाई कर देते हैं ना एक सेम क्वेश्चन को, तभी मैं आपको वो क्वेश्चन कराता हूँ, ठीक है। शुरू करते हैं आज का सेशन फटाफट से, हम ज़्यादा इधर उधर की बातें करेंगे नहीं, सीधा टू द पॉइंट बात करेंगे, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपका पूछा गया था कि गोल गुंबज जो है, गोल गुंबज पता है ना सभी को, गोल गुंबज, तो ये आपका किसने बनवाई गोल गुंबज, ठीक है। और एक बच्चे ने ये भी बोला कि गोल गुंबज यहाँ पे कहाँ सिचुएटेड है, ठीक है। तो मैं आपको दोनों बातें बता देता हूँ। गोल गुंबज बनवाई थी यहाँ पर मोहम्मद आदिल शाह ने, ठीक है। किसने बनवाई थी? मोहम्मद आदिल शाह ने जो है आपकी गोल गुंबज बनवाई थी। और अगर आपसे यहाँ पे पूछ लिया जाए कि जो गोल गुंबज है वो कहाँ पर सिचुएटेड है, तो यह है बीजापुर में। बीजापुर कहाँ पर है? तो ये कर्नाटका में है। अब एक चीज़ और यहाँ पर आप ध्यान में रखना, अभी रिसेंटली जो है बीजापुर को यहाँ पर विजयपुर करके भी प्रोनाउंस करने लग गए हैं, और एक तरीके से नाम इसका बदल के आपको ये भी दिया जा सकता है कि विजयपुर, ठीक है। तो उसमें कंफ्यूज मत होना। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, सेकंड वाला क्वेश्चन देखो। सेकंड क्वेश्चन आपका पूछा गया कि यहाँ पे अल बरूनी ने कौन सी बुक लिखी थी, ठीक है। अल बरूनी ने कौन सी बुक जो है लिखी थी इंडिया के ऊपर, जिसमें इंडिया की इकोनॉमिक पॉलिटिकल बातें जो है बताई गई थी, तो ये थी इसकी तहकीक ए हिंद, ठीक है। क्या था बुक का नाम? तहकीक ए हिंद, ए हिंद जो है इसकी बुक का नाम था, क्लियर है। तो ये चीज़ ध्यान में रखना। देन अगर मैं आपसे बात करूँ थर्ड क्वेश्चन की, तो इसमें आपसे पूछा गया थर्ड में कि जो एडीबी बैंक है, एडीबी बैंक, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एडीबी बैंक में कुछ ट्वेंटी ट्वेंटी करके कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। तो पहली बात तो ये आपसे हो सकता है पूछा जाए कि इसके वाइस प्रेसिडेंट का नाम क्या है, ठीक है। वाइस प्रेसिडेंट क्वेश्चन आपका ऐसा था, एक बच्चे ने बताया है कि इसके प्रेसिडेंट का नाम, लेकिन मुझे लग रहा है कि भाई वाइस प्रेसिडेंट पूछा गया होगा, क्योंकि इंडिया के जो अशोक लवासा जी हैं, कौन है भाई? अशोक लवासा, इसको इनको जो है यहाँ पर वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया है। लेकिन अगर इसका प्रेसिडेंट भी पूछ लिया गया ट्वेंटी ट्वेंटी से, तो ये भी, इनका भी मैं आपको नाम बता देता हूँ, मस्त शुगु आसा, आसा कावा, ठीक है। ये जो है इनका नाम है आसा कावा। तो फटाफट से आप कमेंट करके बताना भाई वाइस, वाइस प्रेसिडेंट पूछा था या फिर प्रेसिडेंट, क्लियर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फोर्थ वाला क्वेश्चन देखो। फोर्थ क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया कि इसरो जो है आपका एस्टेब्लिश कब हुआ, इसरो का एस्टेब्लिशमेंट ईयर पूछा गया था। तो इसरो देखो आपका यहाँ पे फिफ्टींथ अगस्त, फिफ्टींथ अगस्त नाइनटीन सिक्सटी नाइन को जो है फॉर्म हुआ था। और इसके हेड, इनके हेड का नाम तो भाई सबको पता होगा कौन है, के सिवान जी हैं, क्लियर है। इनको काफ़ी सारे अवार्ड्स भी मिल चुके हैं के सिवान जी को। और इसरो का अगर हम बात करें इसके फाउंडर कौन थे, तो विक्रम साराभाई जो है इसरो के फाउंडर कहलाते हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपके आगे देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा जो आपका एस्टेब्लिशमेंट ईयर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखो। फिफ्थ क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया कि जो सन होता है, सन में कौन सी रिएक्शन होती है, ठीक है, यानी कि सन में जो प्रोसेस हो रही होती है वो न्यूक्लियर फिजन की होती है, फ्यूजन की होती है, इस तरीके से आपको ऑप्शन दे रखे थे। तो यहाँ पर आप एक बात ध्यान में रखेंगे कि सन में आपका क्या होता है भाई, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, ठीक है। देखो फ्यूजन और फिजन में अंतर क्या होता है, ये चीज़ अच्छे से ध्यान में रखना कि फ्यूजन में क्या होता है, आपके दो हाइड्रोजन के जो एटम है वो मिल करके हीलियम का एक एटम बना लेते हैं, तो इस प्रोसेस में जो एनर्जी निकलती है उससे वह यहाँ पर सन में जो है एक तरीके से विस्फोट से होते रहते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूँ न्यूक्लियर फिजन क्या होता है, उसमें क्या होता है, आप दो को तोड़ दो, ठीक है, तोड़ के आप कोई भी एटम को क्या करोगे, आप तोड़ रहे होगे, ठीक है, तो वो प्रोसेस आपकी कहलाती है न्यूक्लियर फिजन की, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, सिक्स वाला क्वेश्चन देखो, इसमें आपसे पूछा गया कि यूनेस्को की यूनेस्को की कितनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं इंडिया में, ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं कहाँ पर भाई, इंडिया में। तो ये चीज़ आप अच्छे से ध्यान में रखना है, यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन होता है कि कितने हैं कितने क्या हैं, एक बार ध्यान से सुनना आप। अगर हम अकेले यहाँ पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बात करें तो इंडिया में 38 जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं। फिर यूनेस्को की ना कई सारी लिस्ट होती हैं, जैसे एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट होगी, एक होती है फिर आपकी creative cities creative cities network करके, ठीक है। तो क्रिएटिव सिटीज़ में जो है इंडिया की कितनी एंट्रीज हैं, ये है यहाँ पर पाँच, क्लियर है। और फिर अगर आपसे ऐसा पूछ लिया जाए कि इंडिया जो memory of the world register है, ठीक है, memory of the world register करके इनकी एक लिस्ट होती है, उसमें इंडिया के नाइन साइट्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अलग अलग लिस्ट होती है इनकी। तो अगर आपसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट पूछा गया है तो वो अभी थर्टी एट ही है, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान में रखोगे। और अभी जो ग्वालियर और ओरछा वाला आपकी सिटी क्या हुआ है, ग्वालियर और ओरछा को ना वो सिटीज़ में रखे गए हैं, ठीक है, यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सिटीज़ में, ना कि साइट्स में, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, देखो फटाफट से नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो। तो यहाँ पर आपसे पूछ लिया गया कि जो रयोतवारी सिस्टम था, देखो सेवन्थ क्वेश्चन में पूछा गया कि जो रयोतवारी सेटलमेंट था या फिर रयोतवारी सिस्टम था जो, ये आपका शुरुआत इसकी कहाँ से हुई, तो देखो बंगाल से आपका ये जो है स्टार्ट हुआ था रयोतवारी सिस्टम, ठीक है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि ये जो रयोतवारी सेटलमेंट या फिर सिस्टम था, ये कौन से गवर्नर जनरल ने जो है इसको इंट्रोड्यूस किया था, ये अब आप फटाफट से मुझे बताएं कौन से गवर्नर जनरल ने। अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं, एट्थ वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे, एट्थ आपसे पूछा गया, देखो क्वेश्चन कुछ इस टाइप से था आपका कि देखो श्रावण, ध्यान से देखना ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुझे गलत सा लग रहा है, पता नहीं ये बच्चे ने कुछ उल्टा सीधा करके भेज दिया है। श्रावण बेल गोला, ठीक है, श्रावण बेल गोला जो है यहाँ पर टेम्पल का जो है स्टोन पूछा गया है, बच्चे ने ये लिख के भेजा है कि टेम्पल का स्टोन क्या था, तो मैं इसमें क्लैरिफाइड नहीं हूँ क्योंकि श्रावण बेल गोला में जो है ना एक स्टैचू है वो ना काफ़ी बड़ा स्टैचू है और दुनिया का सबसे ज़्यादा टॉलेस्ट मोनोलिथिक स्टैचू है वो, ठीक है। कैसा है? मोनोलिथिक स्टैचू। मोनोलिथिक का मतलब क्या हुआ भाई? मोनोलिथिक का मतलब होता है कि एक ही, यानी कि एक रॉक को कट करके पूरा का पूरा एक स्टैचू बना दिया, ठीक है। अब वो कौन सी रॉक है, तो मुझे जहाँ तक लग रहा है रॉक पूछा गया होगा, मार्बल करके नहीं पूछा होगा, क्योंकि ये जो स्टैचू है वो यहाँ पर ग्रेफाइट रॉक का बना, ग्रेफाइट जो है आपका रॉक्स को कट करके बनाया गया है, पूरी एक ग्रेफाइट की रॉक को कट करके ये स्टैचू बनाया गया है, ठीक है। तो काफ़ी बड़ी बात है। एंड ये आपका यहाँ पर किससे एसोसिएटेड है, तो जैन धर्म से जो है ये एसोसिएटेड है। और बोला जाता है जो चंद्रगुप्त मौर्य थे उन वो भी यहीं पर आके उनकी डेथ हुई थी, ठीक है, क्योंकि वो जैन धर्म का पालन करते थे और वो उन्होंने फिर खाना पीना छोड़ दिया और उन्होंने यहाँ पर एक तरीके से समाधि लेके उनकी डेथ हो गई, ठीक है। तो ये चीज़ है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो अब देखो इसमें आपसे क्या पूछा गया कि जो ओपेक है, ओपेक जो आपका संगठन है, ये पता है ना सभी को ओपेक क्या होता है, ओपेक का फुल फॉर्म आता है सभी को, है? चलो फटाफट से नीचे कमेंट करके बताओ इसका फुल फॉर्म क्या होता है ओपेक का। तो ये होता है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ, देखो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, organisation, organisation of petroleum exporting, petroleum exporting countries, ठीक है, एक्सपोर्टिंग और आपका सी से क्या हो जाएगा यहाँ पर कंट्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पर आपको क्या क्वेश्चन पूछा गया कि ओपेक से 2019-20 में कौन सी कंट्री ने जो है यहाँ पर इसको छोड़ दिया था, ठीक है। रिसेंटली जो है अभी कौन सी कंट्री ने ओपेक को छोड़ा हुआ है, तो उस कंट्री का नाम है एक्वाडोर, ठीक है। क्या नाम है भाई? एक्वाडोर। यहाँ पे सी बी होता है इसका, ठीक है ना, ये ई और यू के बीच में एक सी बी होता है। तो एक्वाडोर जो कंपनी जो कंट्री है ना, उसने ओपेक को यहाँ पर छोड़ दिया रिसेंटली। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा रीजनिंग का देख लो। रीजनिंग में आपके जो सिटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चन है वो देखने को मिल रहे हैं और ईजी है, ठीक है, ज़्यादा कुछ परेशान मत होना। सिटिंग अरेंजमेंट थोड़ा सा आप सर्कुलर वाला भी करके जाना, कुछ बच्चे यहाँ पे बस सोचते हैं कि एक लाइन में बैठाने वाला आएगा, थोड़ा सा एक बार सर्कुलर अरेंजमेंट जो है आप देख करके जाएँ। और बाकी तो कुछ ज़्यादा खास नहीं आ रहा है, लेकिन पेपर आप मॉडरेट लेवल का ही बोल सकते हो, क्योंकि बच्चे जो है उनके अटैम्प्ट अगर देखा जाए तो मतलब ऐसे नहीं देख रहा मैं, जो कुछ बच्चे होते हैं ना हंड्रेड में हंड्रेड करके आते हैं, तो वो ना अगर देखो होता क्या है ना, अगर आप हंड्रेड अटैम्प्ट करने जा रहे हो ना तो दो सिचुएशन होती है। एक तो आपसे बस ट्वेंटी थर्टी क्वेश्चन हुए, ठीक है, थर्टी क्वेश्चन हुए तो वैसे भी आपका कुछ नहीं होना जाना, तो पूरे हंड्रेड ही अटैम्प्ट कर दो। दूसरा केस होता है कि भाई हंड्रेड में आपके लेट से नाइन्टी सिक्स हो गए, तो आप वहाँ पे फोर का जो है मार्जिन लेके चल सकते हो, तुक्का लगा सकते हो, बाकी हंड्रेड में हंड्रेड किसी को नहीं आते, ठीक है। तो ये चीज़ अगर मैं इसको साइड में रख के एवरेज आपसे बात करूँ अटैम्प्ट्स की, तो seventy five plus is a good attempt, ठीक है। तो अच्छे से आपने I hope कि पेपर दे दिया होगा। एंड अभी इतने ही क्वेश्चंस मेरे पास में आए हैं, जिन लोगों ने एग्जामिनेशन दिया है नीचे कमेंट करके बताना और क्या क्या क्वेश्चंस हैं। तो यहीं पर मैं सेशन को एंड करूँगा। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.